एक गीत, सौ अफसाने। Radio Playback india लेकर आता है हर हफ़्ते हिंदी फ़िल्मों के किसी एक गीत से जुड़े कुछ मज़ेदार किस्से, कुछ रोचक कहानियाँ। एक गीत, सौ अफसाने।
Radio Playback India.
Radio playback India के साप्ताहिक स्तंभ एक गीत सौ अफसाने में आप सभी श्रोता साथियों का हार्दिक स्वागत है। कबूल करें संज्ञा का नमस्कार। महलों का राजा मिला, हमारी बेटी राज करेगी। फ़िल्म अनोखी रात के इस गीत में आखिर क्या अनोखा है? कैफ़ी आज़मी के लिखे, रोशन के संगीतबद्ध किए और लता मंगेशकर के गाए इस गीत के साथ संगीतकार सलिल चौधरी, श्याम राज और सोनिक का नाम भला कैसे जुड़ा हुआ है? इस गीत की रिकॉर्डिंग के लिए रोशन साहब की पत्नी इरा रोशन ने क्या जिम्मा अपने सिर लिया और क्यों? साथ ही जानिए रोशन साहब और ईरा की पहली मुलाकात के बारे में। ये सब कुछ आज के इसी अंक में, जिसके लिए शोध और आलेख तैयार किया है Sujoy Chatterj ने और आज इसे प्रस्तुत कर रही हैं पूजा अनिल।
हिंदी फ़िल्म संगीत जगत में बहुत से गीतकार और संगीतकार ऐसे हुए हैं जो अपनी अप्रतिम प्रतिभा के बावजूद अंडररेटेड ही रह गए। एक से एक बेहतरीन रचना रचने के बावजूद इस इंडस्ट्री और आम जनता ने उनकी तरफ़ उतना ध्यान नहीं दिया जितना कुछ गिने चुने और तथाकथित सफल कलाकारों की तरफ़ दिया। लेकिन अच्छा और स्तरीय संगीत सुनने के शौकीन लोग इन कमचर्चित कलाकारों को उतना ही सम्मान देते हैं जितना अन्य लोकप्रिय कलाकारों को। 50-60 के दशकों में एक से एक दिग्गज संगीतकारों के बीच संगीतकार रोशन का नाम कम कम ही लिया जाता था, पर चुपचाप स्तरीय काम करते हुए रोशन साहब कुछ ऐसे गीत रच गए हैं जो आज फ़िल्म संगीत के अनमोल धरोहर के नगीने स्वरूप हैं। चालीस के दशक में रोशन साहब की प्रतिभा और कला से प्रभावित होकर निर्माता, निर्देशक और संगीतकार ख्वाजा खुर्शीद अनवर, जो बाद में देश विभाजन के बाद पाकिस्तान चले गए थे, उन्होंने रोशन साहब को ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली में नौकरी दिलवा दी बतौर इंस्ट्रूमेंटलिस्ट। और वहीं रोशन साहब की मुलाकात हुई कलकत्ता की गायिका इरा मोइत्रा से। इरा जी उनके साथ ही काम करने लगी। दोनों ही कला और संगीत के प्रेमी थे। ऐसे में दोनों का एक दूसरे से निकट आना, प्रेम का पुष्प खिलना बहुत ही प्राकृतिक और सामान्य बात थी।
रोशन और इरा के बीच प्यार हो गया और दोनों ने विवाह कर लिया। विवाह के बाद रोशन साहब बम्बई आ गए और ख्वाजा खुर्शीद अनवर के साथ म्यूज़िक असिस्टेंट के रूप में काम करने लगे। एक लंबे संघर्ष और कई चुनौतियों को पार करने के बाद उन्हें स्वतंत्र फ़िल्में मिलने लगी। जिन फ़िल्मों में संगीत देकर उन्होंने हिंदी फ़िल्म संगीत संसार में अपने नाम की छाप छोड़ी, वो फ़िल्में थीं बावरे नैन, बरसात की रात, आरती, ताजमहल, ममता, बहू बेगम, दिल ही तो है, दूज का चाँद, चित्रलेखा, भीगी रात, देवर और अनोखी रात। रोशन ने लगभग चौरानवे फ़िल्मों में स्वतंत्र रूप से संगीत दिया और इसके अलावा भी कई ऐसी फ़िल्में की जिनमें उन्होंने दो या तीन गीतों का संगीत तैयार किया, जबकि उन फ़िल्मों में कोई और मुख्य संगीतकार थे। 1968 में रोशन साहब जब अनोखी रात फ़िल्म का संगीत बना रहे थे, उसी दौरान उनकी तबीयत नासाज हो गई। हार्ट की प्रॉब्लम हो गई थी, फिर भी उन्होंने ऐसी हालत में भी अनोखी रात के लगभग सभी गीत रिकॉर्ड कर लिए, पर एक गाना रिकॉर्ड होना अभी बाकी था और दुर्भाग्यवश दिल का दौरा पड़ने से रोशन साहब चले गए 16 नवंबर के दिन। उनके इस अकाल और आकस्मिक निधन से इस फ़िल्म का संगीत अधूरा ही रह गया। इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना के कुछ समय बाद अनोखी रात फ़िल्म के निर्देशक असित सेन ने यह फैसला किया, वो बचा हुआ जो एक गीत है इस फ़िल्म का, उसे सलिल चौधरी से कंपोज और रिकॉर्ड करवाएँगे। यहाँ पर यह बताना ज़रूरी है कि किसी-किसी जगह इस बात का उल्लेख है कि अनोखी रात फ़िल्म के इस अंतिम गीत को रोशन साहब के गुजर जाने के बाद उनके मुख्य सहायक श्याम राज और संगीतकार जोड़ी सोनिक ओमी के सोनिक जी ने रिकॉर्ड करवाया था, पर शायद यह सच्चाई नहीं है। तो साहब, जब रोशन साहब की पत्नी इरा जी को इस बात का पता चला कि असित दा सलिल चौधरी से वह आखिरी गाना बनवाना चाह रहे हैं, तो उनके मन में कुछ और ही बात चल रही थी। वो उस मातम के दौर में भी असित सेन के पास गईं और उनसे कहा कि फ़िल्म का यह जो एक बचा हुआ गाना है उसे वो अपनी देखरेख में रिकॉर्ड करवाना चाहती हैं। यह गीत एक श्रद्धांजलि होगी एक वियोगी पत्नी की अपने स्वर्गीय पति के प्रति। यह सुनकर असित सेन चौंक उठे। उन्हें यह तो मालूम था कि इरा जी एक गायिका हैं, पर इसका जरा सा भी अंदाजा नहीं था कि वो इस तरह का संगीत संयोजन और पूरे रिकॉर्डिंग का संचालन सही-सही कर पाएँगी।
उन्होंने इराजी से पूछा कि आप ये सब कुछ कर पाएँगी? इराजी का दृढ़ जवाब था हाँ। और तब दादा असित सेन ने इराजी की भावनाओं का सम्मान करते हुए इस बचे हुए गीत की रिकॉर्डिंग की ज़िम्मेदारी उनको सौंप दी। महलों का राजा मिला, हमारी बेटी राज करेगी, खुशी खुशी कर दो विदा, हमारी बेटी राज करेगी। यह था वह अंतिम गीत जिसकी रिकॉर्डिंग पूरी होने से पहले ही रोशन साहब इस दुनिया को छोड़ गए थे। गीत की धुन रोशन साहब ने पहले से ही तैयार की हुई थी। इरा जी ने पूरे गाने का अरेंजमेंट किया। इस धुन को फाइन ट्यून करके तमाम रिहर्सल करवा के इसे रिकॉर्ड करवाया और इस तरह से यह मास्टरपीस कंपोजिशन बनी एक श्रद्धांजलि एक वियोगी पत्नी की तरफ़ से अपने स्वर्गवासी पति के लिए। और क्या लिखा है कैफ़ी साहब, वाह की गीत सुनते ही आँखें भर आती हैं। और सिचुएशन भी क्या थी, मुसाफिरों का एक दल एक रात के लिए एक रेस्ट हाउस में आसरा लेता है। एक व्यापारी पिता तरुण बोस और उनकी पुत्री जहीदा उस दल का हिस्सा हैं। यह सामने आता है कि पिता अपनी पुत्री का किसी से विवाह करवाना चाहते हैं, पर पुत्री इस रिश्ते से खुश नहीं है। तभी बारिश शुरू होती है और एक डाकू संजीव कुमार भी उसी बिल्डिंग में शरण लेने घुस आते हैं। वो उस लड़की की तरफ़ जब एक दृष्टि से देखने लगता है तो लड़की इसका कारण पूछती है और वो कहता है कि उसकी शक्ल बिल्कुल उसके स्वर्गवासी पत्नी से मिलती है और इस तरह से वो अपनी पूरी कहानी बताता है। इस गीत में दर्द है एक बेटी का, दर्द है विदाई का, बाबुल से बिछड़ने का। पर आश्चर्य की बात है कि इसी धुन का इस्तेमाल रोशन साहब के बेटे और अगले दौर के संगीतकार राजेश रोशन ने फ़िल्म खुदगर्ज में किया और बना डाला एक खुशनुमा गीत। शत्रुघ्न सिन्हा और अमिता सिंह पर फिल्माया हुआ तथा नितिन मुकेश व साधना सरगम का गाया वह गीत था, यहीं कहीं जियरा हमार, ए गोरिया गुम होई गवारे। यह गीत भी उस जमाने में काफ़ी लोकप्रिय हुआ था। राजेश रोशन ने कई बार दूसरों की धुनों से प्रेरित होकर अपने गीत बनाए हैं और उन पर धुनें चुराने के आरोप भी लगे हैं। लेकिन पिता पुत्र के बीच धुनों के आदान प्रदान की परंपरा तो कुछ अन्य संगीतकारों ने भी निभाई है। मसलन राहुल देव बर्मन ने पिता सचिन देव बर्मन की धुन ठंडी हवाएँ लहरा के आए के तर्ज पर सागर किनारे दिल ये पुकारे बनाया था। संगीतकार आनंद मिलिंद ने अपने पिता चित्रगुप्त की धुन जा जा सुगुनवा जा रे की धुन पर फ़िल्म कयामत से कयामत तक के गीत काहे सताए, काहे को रुलाए की रचना की थी। इसी तरह राजेश रोशन ने भी अपने पिता की धुन का सहारा लिया। इस गीत के अलावा रोशन साहब की एक और गीत बहुत दिया देने वाले ने तुझको के इंटरल्यूड म्यूज़िक को फ़िल्म करण अर्जुन के मशहूर गीत ये बंधन तो प्यार का बंधन है के मुखड़े की धुन में बदल दिया। ये चोरी नहीं है, बल्कि अपने पिता की धरोहर को अगली पीढ़ी तक पहुँचाने का एक प्रयास है जो इन पुत्र संगीतकारों ने समय-समय पर किया। तो इस तरह से एक गीत सौ अफसाने की आज की कड़ी होती है पूरी। आशा है आपको हमारी यह प्रस्तुति अच्छी लगी होगी। अपनी राय अवश्य।